और महराश्ट की राजनीती कुथल पुथल के बीच बीजेपी अब खुले तोर पर सामने आ गई है। वेपक्ष खेनेता देविंद्र फर्नवस ने रज्ज के राज्यपाल से मुलाकात की और राज्य के मुझूदा मुख्यमंत्री उद्धो ठाकरे के खिलाफ फ्लोव टेस इमेल के माध्यम से और प्रत्यक्ष रूप से हमने पत्र दिया है और इस पत्र में हमने ये कहा है कि राज्य की जो परिस्तिती दिखाई पड़ती है इस परिस्तिती में शिवसेना के 49 विधायक ये बहार है और वो लगातार ये कह रहे है कि हम कॉंग्रेस एंसीपी की सरकार में नहीं रहना चाहते और इसका सिधा मतलब है कि ये 49 एमेलेज ये सरकार के साथ नहीं है या बे महाविकास आगाडी को समर्तम नहीं देना चाहते और इसलिए हमने राज्यपाल जी कोई कहा है कि चूकी सरकार अलपोमत में निखाई पड़ती है इसलिए तुरंट सरकार को आप निर्देश दे मुख्यमंत्री को निर्देश दे कि मानिया मुख्यमंत्री जी फ्लोर टेस्ट करे और अपना भहुमत सिध्ध करे माराष्ट्र में सियासी पारा अपने चरम पर है और इसी बीच देवेंद्र फड़नवीस जो बीजेपी के नेता है और पूर्व मुख्यमंत्री है उन्होंने गवर्नर से जो है बुलाकात किये है और ये मांग की है कि उद्धव ठाकरे की महा विकास अगाडी सरकार जो है वो बहुमत सिद्ध करे और इसी को लेकर के उन्होंने मांग की है कि गवर्नर महा विकास अगाडी से अपील करे कि वो फ्लोर्टेश करे ये तब आता है जब शिवसेना के आधा से जादा विधायक जो है दो तिहाई विधायक एकनाचिंदे के खेमे में है और चिंदे के विधायकों कर लेकर नहीं पहुँचेंगे इसी बीच देवेंदर पढ़नवीश की ये मांग कई कही महा विकास अगाडी सरकार की मुसीबतें जो है वो बढ़ा सकती है जो सूतरों ने हमें बताया है बीजेपी के सूतरों ने बताया है इस वक्त जो है के समर्थन में है कहीं न कहीं आने वाले दिनों में यदी महा विकास अघाडी की सरकार जो है बहुमत सिद्ध करने में विफल होती है तो बीजेपी कहीं न कहीं महाराष्ट में सरकार बनाते हुए दिखाए दे रही है मुंबई से कैमरा में यतिन के साथ संदीप सिंग मिरर नाउ